News4Nation की एक पुकार, घर पर रहिए सपरिवार, स्टे होम स्टे सेफ।
नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। अररिया में जिस तरीके से उठक बैठक कराने वाला वीडियो वायरल हुआ, उसके बाद पुलिस वाले तो सस्पेंड हो गए, लेकिन जो कृषि पदाधिकारी हैं उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, ये कहना है तेजस्वी यादव का। तेजस्वी यादव ने सरकार पर उन्हें इनाम देने का आरोप लगाया है और एक के बाद एक कुछ तस्वीरों के साथ सरकार पर जोरदार हमला बोला है। तेजस्वी यादव ने दरअसल यहाँ पर एक अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया है और उसमें वो लिखा है कि अररिया के डीएओ से पास मांगने पर उनके उसने एक बुजुर्ग चौकीदार को सजा दी। नीतीश कुमार ने ऐसे अधिकारी को निलंबित करने की बजाय उसे जिले से अपने पास राजधानी बुला लिया। उसके साथ का एएसआई सस्पेंड हो गया, लेकिन दरबार में सीधी दखल रखने वाले मुख्य दोषी को पटना पोस्टिंग का इनाम मिला है। वाह सुशासन। और तस्वीरें हैं, दरअसल ये तस, ये खबर कल आपने देखी थी कि इस, इसमें जो ट्रांसफ़र किया गया था मनोज कुमार का, उसका वो नोटिफिकेशन है कृषि विभाग की तरफ से। उसके बाद वो तस्वीर जिसमें वो पैर पर माफ़ी मांगते हुए, और ये मनोज कुमार हैं, ये चौकीदार जो हैं माफ़ी मांगते हुए नजर आ रहे हैं इन तस्वीरों में। ये उठक बैठक कराने वाली तस्वीर और ये तस्वीर जिसमें वो हाथ जोड़ करके माफ़ी मांगे। दरअसल ये सभी चौकीदार हैं जो कि वहाँ पर ड्यूटी कर रही है, नाका है जहाँ अररिया में वो ड्यूटी कर रहे थे और यहाँ से कृषि पदाधिकारी गुजर रहे थे। उसके बाद इन लोगों की गलती ये थी कि इन्होंने कृषि पदाधिकारी मनोज कुमार को रोका और उसके बाद बोला कि आप कहाँ जा रहे हैं, जानकारी दीजिए। तो साहब को गुस्सा आ गया। साहब ने वहाँ पर जो उस संबंधित जो थाने में जो एएसआई थे उनको तलब करा लिया। उसके बाद उनके सामने उठक बैठक करवाई, माफ़ी मंगवाई और ये वीडियो जो है वो वायरल हो गया। जिसके बाद एक्शन सरकार ने लिया, क्योंकि सरकार की खूब फजीहत हुई। तो जो एएसआई है वो सस्पेंड हो गया है। डीजीपी ने खुद इन इस चौकीदार से बातचीत की थी। इनकी उम्र भी करीब करीब 50 साल से ऊपर की लगती है और ये मनोज कुमार हैं जिनके ऊपर ये पूरा आरोप है। अब इन्हीं इन्हीं जो ये डीओ हैं इनके पास जो चौकीदार को जो सज़ा दी गई उस पूरे मामले पर अधिकारी को निलंबित करने के बजाय उसे जिले से अपने पास राजधानी बुला लिया गया, ये कहना है तेजस्वी यादव का। इसके साथ ही एएसआई जो सस्पेंड था वो हो गया है, लेकिन दरबार में सीधी पहुंच रखने वाला जो मुख्य दोषी है उसको पटना पोस्टिंग का इनाम दिया गया, ये कहना है तेजस्वी यादव। तो तेजस्वी यादव ने इस बहाने नीतीश सरकार पर जोरदार हमला बोला है, लेकिन सरकार सरकार की तरफ से भी सफाई आई है कि कोई पोस्टिंग नहीं दी गई है, सिर्फ उनको मुख्यालय बुलाया गया है ताकि जो जांच है वो वो प्रभावित ना हो, सही तरीके से जांच हो पाए। क्या कुछ कहना है बिहार सरकार के मंत्री नीरज कुमार का इस पूरे मामले पर, छोड़े जाते हैं आपको उस बयान के साथ।
अररिया के कृषि पदा, पदाधिकारी के संबंध में जो खबर प्रसारित की गई, बेबुनियाद अफवाह स्वाभाविक रूप से स्वयं अपने ही वेतनमान में सेम पे ग्रेड में कोई गया तो प्रमोशन हो गया। ये कहाँ से एडमिनिस्ट्रेटिव नॉलेज का ज्ञान हो गया। और साथ ही साथ विभागीय कार्रवाई संपादित की गई है, समय अवधि के तहत उन पर कार्रवाई सुनिश्चित होगी, एफआईआर होगा। इसलिए प्रथम दृष्टया में ऐसी ऐसे अफवाह फैला कर करके मीडिया में बिहार की छवि को धूमिल करने की जो कोशिश हो जाती है वह आत्मघाती है।